Hello guys, welcome back to my channel, this is Deepti और आज मैं आपके लिए फिर से एक वीडियो लेकर आई हूँ mika app से रिलेटेड। mika app पे मैंने कई वीडियो बना रखे हैं जिसमें मैंने बताया है कि किस तरीके से आप होस्टिंग कर सकते हैं, किस तरीके से आप फॉर्म फिल कर सकते हैं, कैसे डॉक्यूमेंट लगाना है, कैसे agency code क्या लगाना है, सारी चीज़ें मैं आपको बता चुकी हूँ। हर वीडियो में मैं आपको रिमाइंड कराती हूँ, इस वीडियो में भी मैं रिमाइंड कराऊँगी आपको एक बार होस्टिंग फॉर्म फिल करने का तरीका। लेकिन उससे पहले कुछ जानकारी मुझे देनी है जो आप ही लोगों ने पूछी थी मेरे से कि किस तरीके से टारगेट हम कर सकते हैं अचीव, मैक्सिमम टारगेट कैसे अचीव कर सकते हैं। मैम मेरा अभी ग्यारह के का टारगेट होता है, मैं टारगेट कैसे इंक्रीज़ करूं। कोई कहता है मेरा ट्वेंटी के का होता है, कोई कहता है मेरा होता ही नहीं है, मैं दो तीन हज़ार गिफ्ट महीने में रिसीव कर पाती हूँ या पाता हूँ, उसके ऊपर मेरा टारगेट नहीं होता है। तो देखिए मैं सारे प्रोसेस आपको बताऊंगी, जितना मेरे माइंड में है उतना मैं सब कुछ आपको बताऊंगी। लेकिन उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन पे क्लिक करके नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए और वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक भी कर दीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आगे का वीडियो। वीडियो में मैं आज सबसे पहले आपको बताऊंगी कि किस तरीके से हम अपना बेसिक टारगेट कंप्लीट कर सकते हैं। बेसिक टारगेट यानी कि इलेवन के और ट्वेंटी के। देखिए, अगर आप न्यू होस्ट हैं, आपने अभी अभी इसी मंथ में ज्वाइन किया है या फिर आपने लास्ट मंथ में ज्वाइन किया था और आपका टारगेट नहीं अचीव हो पाया, या इस मंथ में भी आप कोशिश कर रहे हो लेकिन ज़्यादा गिफ्ट नहीं रिसीव कर पा रहे हो, तो सबसे बड़ा सजेशन ये है कि आपको टाइम देना पड़ेगा। बहुत लोग सोचते हैं कि मैंने होस्टिंग के लिए फिल कर दिया है और अब मेरा अपने आप टारगेट होता रहेगा, तो ये आपकी गलत सोच है। आपको क्या करना है कि ज़्यादा से ज़्यादा टाइम आपको mika app पे देना है। जितना ज़्यादा आप इस पे बैठोगे लाइव, उतना ज़्यादा आपके फैंस बनेंगे। फॉलोइंग बढ़ाना ज़रूरी नहीं होता है, यहाँ पे फ्रेंड्स और फॉलोअर्स बढ़ाना ज़रूरी होता है। आप किसको फॉलो कर रहे हो ये मायने नहीं रखता, आपको कौन फॉलो कर रहा है इसने, इससे आपका टारगेट ज़्यादा इंक्रीज होगा। हम लोग बड़े बड़े ब्रॉडकास्टर्स को या जिनको जो लोग गिफ्टिंग करते हैं उनको हम फॉलो कर लेते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि हम उनको फॉलो करेंगे और वो हमें फॉलो बैक दे देंगे, ऐसा नहीं है। हमें उनसे जाके बातचीत करनी होगी, उनको पहले अपना फ्रेंड बनाना होगा, then हमको उनसे फॉलो बैक मिलेगा, तब वो हमें आके सपोर्ट कर पाएंगे। आपके उनको फॉलो करने से वो आपके ब्रॉड पे नहीं आएंगे, बल्कि आप जब उनसे फॉलो बैक ले लोगे तब वो आपकी ब्रॉड को वॉच कर पाएंगे, तब उन्हें पता चलेगा आप कब लाइव रहते हो कब नहीं रहते हो, तब वो आके आपको सपोर्ट कर पाएंगे आपके लाइव रहने पे। तो ये तो हो गया आपके लाइव रहने का, ज़्यादा से ज़्यादा लाइव रहने का एक रिस्पॉन्स कि आपको ऐसा करने पर टारगेट आपको ज़्यादा अचीव होगा, आपके ज़्यादा फ्रेंड बनेंगे, फिर वो आके आपको सपोर्ट करेंगे, जिससे आपका टारगेट जहाँ जो नहीं हो रहा है वो टारगेट होने लगेगा। इससे आप इस तरीके से आप आराम से इलेवन के का टारगेट कर लोगे, क्योंकि देखिए हमारे जितने ज़्यादा फ्रेंड होंगे वो डेली हमारे ब्रॉड पे समय देंगे। अगर वो हमारे ब्रॉड पे समय देंगे तो जाहिर सी बात है कि हमारे व्यूअर्स बढ़ेंगे, फिर हमारी ब्रॉड हॉट पे आएगी और हमें ज़्यादा सपोर्ट मिलेगा।
हॉट पे आने का मतलब ये नहीं कि आपके पे हॉट गिफ्ट का या सुप्रीम का टैग लग जाएगा, वो तो अलग उसका एक प्रोसेस होता है, लेकिन हमारी ब्रॉड ज़्यादा ऊपर चलेगी तो गिफ्टर्स और व्यूअर्स को हमारे ब्रॉड तक आने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा। दूसरी बात, जितने आपके फ्रेंड होंगे वो आपके ब्रॉड पे ज़्यादा समय देंगे। समय देने से क्या होगा, अगर उनके पास एक दो गिफ्ट भी पड़े हैं तो सारे के सारे वो आपको सेंड करेंगे। इससे हमारा डेली का one star, two star, three star होता रहेगा आराम से। और one star, two star, three star जानते हैं आप, दो सौ, हज़ार और चार हज़ार कॉइन में कंप्लीट हो जाता है। अगर आप डेली का भी अगर टू स्टार कर रहे हो तो डेली आपको वन थाउजेंड गिफ्ट मिल रहा है और जो इलेवन के और ट्वेंटी के का टारगेट करने के लिए सफिशिएंट है। दूसरा तरीका ये है कि अगर आप गिफ्ट रिसीव करते हो तो जो गिफ्ट हमें रिसीव होता है उसका भी हम अपने टारगेट को कंप्लीट करने में यूज कर सकते हैं। अब आप पूछोगे कि कैसे? देखिए, जो हमें गिफ्ट रिसीव हुआ है, मान लीजिए आज हमें वन थाउजेंड गिफ्ट रिसीव हुआ है, ठीक है। अब वो वन थाउजेंड गिफ्ट हमें रिसीव हो गया, हमारे टारगेट में ऐड हो गया, हमारे टारगेट में वन थाउजेंड गिफ्ट ऐड हो गए। लेकिन जो हमने वन थाउजेंड गिफ्ट रिसीव करे हैं उसको भी कन्वर्ट करने पे, एक्सचेंज करने पे थ्री थर्टी कॉइन्स बनते हैं। अब वो थ्री थर्टी कॉइन्स तो आपके वॉलेट में, अब आप कहोगे वो मेरे टारगेट में कैसे ऐड होंगे, तो उसके लिए आपको एक आइडिया लगाना होगा। आपका कोई भी फ्रेंड हो, जानने वाला हो ब्रॉड पे, आप उनसे इसकी डील कर सकते हो आराम से कि मेरे पास थ्री हंड्रेड कॉइन है, मैं आपको थ्री हंड्रेड कॉइन देता हूँ या देती हूँ, आप मुझे इतना दे दो। तो इससे आपस में एक्सचेंज करने से डायमंड वो थ्री हंड्रेड भी आपके ही टारगेट में ऐड हो जाएंगे। इसलिए हमारे हज़ार कॉइन से आराम से हम तेरह सौ कॉइन बना सकते हैं। तो इस तरीके से आपका टारगेट जहाँ एक हज़ार होने वाला था वहीं आपका टारगेट तेरह सौ हो गया। फिर वो जो तीन सौ गिफ्ट हमें मिल रहे हैं उसको भी हम एक्सचेंज करके आराम से हंड्रेड गिफ्ट बना सकते हैं। इस तरीके से हमारा टारगेट बढ़ता रहेगा। एक्सचेंज को यूज कर करके हम अपने टारगेट को इंक्रीज कर सकते हैं। अगर आपका टारगेट ऐसे ही आसानी से हो रहा है तो आपको एक्सचेंज करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, उसकी भी आप पेमेंट मंगा सकते हो, वो मैं बाद में बताऊंगी दूसरे वीडियो में। लेकिन अभी मैं इतना बता सकती हूँ कि आप उसको कन्वर्ट नहीं करते हो तो आप उसका कैश आउट कर सकते हो, अगर कन्वर्ट कर लेते हो तो उसको आप टारगेट में यूज करिए। हाँ, आप अपने फ्रेंड्स लोगों को भी सपोर्ट करिए साथ साथ जाके, किसी को भी रैंडम सपोर्ट आप कर सकते हो, लेकिन अगर आप अपने टारगेट में भी इसका फ़ायदा उठाना चाहते हो तो उठा सकते हो। अब तीसरा तरीका है कि mika ने हमें एक अच्छा खासा ऑप्शन दे रखा है ग्रीडी का। ये जो आप रिचार्ज कॉइन के बगल में एक ऑप्शन देख रहे हैं ना, कैट बनी हुई है, इसे बोलते हैं ग्रीडी कैट। इस ग्रीडी कैट से हम अपना टारगेट, लाखों का टारगेट भी आराम से कर सकते हैं। कैसे? ग्रीडी खेलनी अगर आपको नहीं आती है तो आप सीख लीजिए, सबसे पहले किसी भी फ्रेंड्स के थ्रू आप सीख सकते हैं। अगर आपके पास ग्रीडी नहीं है तो पहले आप अपना लेवल इंक्रीज करिए, थर्टी लेवल पे आराम से ग्रीडी हमको मिल जाता है। अगर आप पहले किसी अदर ऐप पे थे तो mika हमें ये भी ऑप्शन देता है कि अदर ऐप पे किसी पे आप अगर अच्छी सेंडिंग लेवल था आपका तो उसके स्क्रीनशॉट के थ्रू आप ग्रीडी ले सकते हो आराम से। इस ऐप पे ये सुविधा है। तो अगर आप हैं किसी अदर ऐप पे थे और उस पर आप सेंडिंग कर चुके थे, तो इस अचीवमेंट का फ़ायदा उठाइए और जाके फटाफट अपने agency ओनर से कांटेक्ट करिए। अगर आपकी agency ओनर मैं हूँ तो मेरे से कांटेक्ट करिए, मैं आपका ग्रीडी लगवा दूँगी और फिर ग्रीडी खेल के आप टारगेट अच्छे से अच्छा अचीव कर सकते हो। ग्रीडी कैसे खेला जाता है उसके लिए आपको उसमें थोड़ा समय देना होगा। आप इसमें कॉइन्स की बेट लगती है, कॉइन्स अगर आपकी बेट आप विन कर लेते हो तो coins two times, three times, five times ऐसे हमें रिटर्न मिलते हैं। तो उसके थ्रू आप टारगेट अपना अचीव कर सकते हो। डील कर, जो कॉइन हम विन करते हैं उसके हम डील करके आराम से टारगेट बढ़ा सकते हैं, इंक्रीज कर सकते हैं अपना। ठीक, अब बचा चौथा ऑप्शन कि हम लोग टारगेट कैसे बढ़ा सकते हैं। चौथा ऑप्शन जो मैं हाईली आपको रिकमेंड करूँगी कि आपको महीने में चार से पाँच ऑफिशियल पीके खेलने चाहिए। अब आप कहोगे एक पीके में तो सपोर्ट मिलता नहीं, चार से पाँच में कैसे मिलेगा? तो पहला जो मैंने आपको तरीका बताया था ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड बनाने का, वो तरीका अपनाइए और उसके बाद पीके पे पीके लगाते जाइए और टारगेट अपना करते जाइए, क्योंकि ज़्यादा फ्रेंड होंगे तो कभी किसी पीके में कोई नहीं आ पाता है तो हमारे वो सेकंड पीके में आएगा। हो सकता है हमारा कोई फ्रेंड सेकंड पीके में नहीं आ पाता है तो थर्ड पीके ज्वाइन करेगा। कोई ना कोई फ्रेंड हमारे ऑफिशियल पीके में ज्वाइन कर करके हमें सपोर्ट करते रहेंगे। इससे हमारा टारगेट हमें अचीव होता रहेगा। और ऑफिशियल पीके में आप भी जानते हैं कि एक टाइम और डेट फिक्स होती है जिस टाइम पे सारे फ्रेंड इकट्ठा होकर हमें सपोर्ट करते हैं, जिसकी वजह से हमारा टारगेट ज़्यादा से ज़्यादा हम अचीव कर पाते हैं ऑफिशियल पीके के थ्रू। तो ये कुछ तरीके मैंने आपको बता दिए कि आप इनके थ्रू अपना टारगेट, अगर आप ग्यारह कर रहे हैं तो बीस कर सकते हैं, बीस कर रहे हैं तो चालीस कर सकते हैं, चालीस कर रहे हैं तो सत्तर कर सकते हैं। आप अपना टारगेट जितना कर रहे हैं उससे बढ़ा के कर सकते हैं इन तरीक़ों से। अब लास्ट में आती है कि एक बार मैं फिर से आपको रिमाइंड करा दूँ कि ऑफिशियल होस्टिंग का फॉर्म कैसे फिल किया जाता है। तो उसके लिए आपको पहले mika app ओपन करनी है, फिर नीचे से ये सेकंड ऑप्शन में जाना है। सेकंड ऑप्शन में देखिए ऊपर हॉट का ऑप्शन शो करेगा, सबसे ऊपर कुछ बैनर शो करते हैं, उनको स्लाइड करना है इवेंट वाले बैनर्स को, और सबसे लास्ट में आएंगे तो सेकंड या फर्स्ट नंबर पे आपको mika talent registration form का बैनर मिलेगा। उसको हम लोग क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद फिर आपको ये फॉर्म ओपन हो जाएगा। उस फॉर्म को ओपन करने के बाद आपको कुछ डिटेल्स दिए रहेंगे, जैसे Mika ID, full real name. Real name आपको वही फिल करना है जो भी आप डॉक्यूमेंट सबमिट कर रहे हो, आधार, पैन, वोटर्स, उसमें जो भी नेम आप आपका उसमें है वही आपको यहाँ पे फुल रियल नेम में फिल करना है। अपना mika आईडी पे जो भी नेम आप रखना चाहते हैं वो रखिए, लेकिन यहाँ पे आपको ओरिजिनल नेम अपना फिल करना है डॉक्यूमेंट के अकॉर्डिंग, ठीक है। आप अपना जेंडर सेलेक्ट करिए, उसके बाद जो भी आप अपना डॉक्यूमेंट सबमिट करें, Aadhaar, PAN, voter, driving licence जो भी आप कर रहे हैं उसका यहाँ पे नंबर डालिए, उसको सिलेक्ट करके और यहाँ पे उसकी फ़ोटो सबमिट करिए। फिर आपको यहाँ पे agency आईडी डालनी है, agency आईडी आपको सिलेक्ट करनी है 2677। एक बार मैं फिर से बता देती हूँ कि आपको सिलेक्ट करने हैं 2677। ये आप मत भूलिएगा, बहुत लोग गलती कर देते हैं, फिर बाद में बोलते हैं कि मैंने गलत agency code डाल दिया, ये डाल दिया, वो डाल दिया। तो आपको ध्यान देना, आपको 2677 ही सिलेक्ट करना है अगर आप मेरी agency में आना चाहते हैं तो। उसके बाद आपको यहाँ पे ईमेल आईडी अपनी सबमिट करनी है, फिर अपना फ़ोन नंबर सबमिट करना है। फिर उसके बाद आप जिस भी सोशल मीडिया अकाउंट में इनमें से वो आपको सिलेक्ट करके यहाँ पे अपनी आईडी डालनी है। और उसके बाद आप अगर किसी अदर ऐप पे पहले भी इनमें से होस्टिंग कर चुके हैं तो उसको सिलेक्ट करना है, नहीं किया है तो नेवर पे सिलेक्ट करके एक्नॉलेजमेंट को आपको कंप्लीट करना है, टिक करना है। उसके बाद अपने फॉर्म को यहाँ सबमिट बटन पे क्लिक करके सबमिट कर देना है। इससे आपकी होस्टिंग स्टार्ट हो जाएगी। आप कैसे जानेंगे कि आपकी होस्टिंग स्टार्ट हो गई है? आपकी फ़ोटो के ऊपर वी का आइकन आ जाएगा, या फिर यहाँ पे आप अपने प्रोफाइल में जाके चेक कर सकते हो। यहाँ पे जैसे मेरे पे ये agency ओनर का बैज है, वहाँ पे आपका वी का बैज बना रहेगा। वी बैज को आप देख सकते हो। अगर वी बैज आ गया है तो आपकी होस्टिंग स्टार्ट हो गई है। तो इससे आप समझ जाओगे। फिर उसके बाद ये वाला जो वीडियो का आइकन बना हुआ है इससे आप लाइव जा सकते हो और उसके बाद आपकी होस्टिंग स्टार्ट हो चुकी होगी और आप लाइव आके अपना टारगेट अचीव कर सकते हो। जो भी तरीके मैंने बताए उन तरीकों पे अगर आप ध्यान देते हुए अपना टारगेट करेंगे तो आप मैक्सिमम टारगेट अचीव कर पाओगे। अगर आप मंथ के मिड में या लास्ट में ज्वाइन होते हो और आपके पास इफेक्टिव डेज और टारगेट करने का समय नहीं है तो आप उस समय आके सिर्फ अपने फ्रेंड बनाइए। आप नए मंथ से स्टार्ट करिए अपना टारगेट, उस मंथ से मत करिए। लेकिन आपको रेगुलर ब्रॉड ज्वाइन करनी है, ब्रॉड पे आपको डेली आना है। 2 से 3 घंटा आप डेली दीजिए, फिर देखिएगा आपका टारगेट कितने अच्छे से कंप्लीट होता है। ठीक है, अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना। जो भी फ्रेंड आपके एक्स्ट्रा अर्निंग करना चाहते हो उनके साथ ये वीडियो को शेयर करना और मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। Thank you so much.